पवन पुत्र हन्मान जी मा सीता से कहते हैं आज्या देव मा मैं फाल खाऊं। कहते हैं मा मैं बहुत समाई से भूका हूँ आप मुझे आग्या दीजिए इस वाग में कितने सुन्दर फल लगे हैं एफ फल देखकर मुझे ज्यादा भूख सताने लगी है तब मा भवानी सीता कहते हैं इस बाग की रखवाली बड़े वलवान योधा करते हैं कोई भी योधा आ जाएगा तब क्या होगा हन्मान जी कहते हैं मा मुझे योधा और लड़ने का डर नहीं हन्मान जी अपना स्वरूप दिखाते हैं कानक भूधरा कार सरीरा समारे भयाईं करयाती रण धीरा इनका साइब देखकर माभवान इनको आदेश दे देती हैं कि जाओ पुत्र फाल खाओ तो आज्यादे माहा मैं फाल खाओ आज्यादियो मैया मैं फाल खाओं खाओं आज्यादे माहा मैं फाल खाओं दे हज्यादियो आरे आज्यादे माहा मैं फाल खाओं मैया अपनी भूक बुझाओं तो बुझाओं तेरे ब्राग्चे को हात न लाग हात न ही लाग कौन हूं तो बली के मैं हात न ही आवू हरी काहू बली के हात न लाग हूं आज्यादे माहा मैं फाल खाओं आज्यादे ओ माहा मैं फाल खाओं आरे अपनी भूख बुझाओं हरी आरे समझाए समझादे न ही लाग तुई क्या से समझाओं आरे जो कोई आस्वारे आये लांका के तो भाईया काहा तो छे पाओं हरी तुम को कहा छिपाओं छिपाओं आज्यादे माहा मैं फाल खाओं आज्यादे माहा मैं फाल खाओं आपेनी तो भूखे बोजाओं हरी आरे जो कोई आस्वारे आये लांका से छोटा सा बन जाँ आकिया नसे ना न मोई बुलाईया माईया मुख्वा बुलाईया मैं जल दी भगयाँ भगयाँ अरे आज्यादे माहा मैं फाल खाओं आज्यादी ओ माईया मैं फाल खाओं या पेनी भूखे बोजाओं बहुत दिनों को है भूखो माता या ज्यादे फाल खाओं अरे फाल खाओं तुल सिदा से आज रगवरके अरे हरी से ध्यान लगाओं रे हरी हरी से ध्यान लगाओं लगाओं आज्यादे माहा मैं फल खाओं आज्यादे माहा मैं फल खाओं आज्यादे मारे फाल खाओं हापेनी भूखे बोजाओं है